Hello student, welcome back in class tenth computer class. आज हम लोग सेशन फोर मैनेजिंग स्टाइल्स के बारे में जानेंगे कि हम एम एस वर्ड में कैसे स्टाइल को मैनेज कर लेते हैं। स्टाइल क्या होता है पहले ये जान लेते हैं। तो जैसे दिया भी नहीं, स्टाइल और स्टाइल्स और स्टाइल सेट और प्री डिफाइंड और customize option use for creating good looking professional documents with a least efforts. You can find a number of style. तो लीस्ट एफर्ट हम कंप्यूटर में बहुत सारे ऐसे स्टाइल्स पा जाते हैं जो पहले से बने हुए हैं, या हम खुद का स्टाइल भी क्रिएट कर सकते हैं। जैसे जब हम कम एम एस वर्ड ओपन करते हैं, वर्ड जब हम ओपन करते हैं तो हम यहाँ पाते हैं होम टैब में ये ऑप्शन। देखिए यहाँ पे डिफरेंट कंप्यूटर हेडिंग स्टाइल दिया है, heading two, normal, no spacing, heading one, heading three, heading four, heading five etcetera. ये सारे स्टाइल्स हैं। इसके मोर स्टाइल्स को देखने के लिए हम इस मेनू पे यहाँ पे जो है ये देखिए इस मेनू पे क्लिक करते हैं, सारा ओपन हो जाता है स्टाइल, और वहाँ से हम कुछ प्री डिफाइंड स्टाइल को देख सकते हैं, या हम स्टाइल्स को के और सारे चेंजेस करने के लिए यहाँ से हम स्टाइल चेंज कर सकते हैं, कलर चूज कर सकते हैं, फॉन्ट चूज कर सकते हैं, पैराग्राफ स्पेसिंग को भी डिफाइन कर सकते हैं चेंज स्टाइल से। तो स्टाइल के थ्रू हम करते क्या हैं, स्टाइल के थ्रू कंप्यूटर वर्ड में यानी एम एस वर्ड में मौजूद हमारे जो फाइल्स हैं या जो भी हम एप्लीकेशन लेटर एसेट्रा हम क्रिएट करते हैं उसकी स्टाइल को हम चेंज करते हैं, बदलते हैं। इसे करते कैसे हैं, इसके स्टेप को जान लेते हैं। सबसे पहला तो हम करेंगे क्या, ओपन करेंगे एम एस वर्ड, फिर होम टैब में, तो इसे सही से लिखते हैं, होम टैब के बाद हम जाएंगे स्टाइल ग्रुप में, स्टाइल ग्रुप बाद स्टाइल, स्टाइल में स्टेप है home tab, then style group, then style पे जाएंगे और यहाँ से जाके हम अपने कंप्यूटर में मौजूद स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। मैंने बताया कि दो तरीके हैं, पहला तो हम कंप्यूटर में प्री डिफाइंड स्टाइल को चूज कर सकते हैं या अपना खुद का हम स्टाइल भी क्रिएट कर सकते हैं।
तो इसमें यही है, देखिए जैसे यहाँ दिया हुआ है, डिफरेंट स्टाइल दिया है, default, back, black and white, distinct, in legend etcetera, ये बहुत सारे स्टाइल्स दिए हुए हैं। इसमें से कोई भी स्टाइल हम चूज कर सकते हैं, या कुछ यहाँ पे दिखाए दि, दि, दिखाई दे रहे हैं उनकी स्टाइल को भी चूज कर सकते हैं, या हम अपना खुद का भी स्टाइल क्रिएट कर सकते हैं डिफरेंट फॉन्ट को यूज करके, साइज को इस्तेमाल करके या फॉन्ट कलर को इस्तेमाल कर इस्तेमाल करके हम डिफरेंट अपने खुद के स्टाइल भी बना सकते हैं। तो इसमें यही था। नेक्स्ट सेशन है डॉक्यूमेंट टेम्पलेट्स। कि डॉक्यूमेंट टेम्पलेट्स किसे कहते हैं? Document templates are pre defined design या प्री डिफाइंड डिजाइन या होते हैं। जैसे यहाँ दिया ना, टेम्पलेट और document refer to the simple fill in blank document that can help in saving time. तो प्री डिफाइंड पहले से बने हुए डॉक्यूमेंट्स हैं जिसका कुछ स्टाइल ही जैसा, जिसका हम इस्तेमाल करके कम समय में किसी भी डॉक्यूमेंट को बना सकते हैं। हम क्या कर सकते हैं, किसी डॉक्यूमेंट को कम समय में बना सकते हैं। अब सबसे पहला जानते हैं कैसे इसे ओपन करेंगे। इसके लिए सबसे पहला फाइल पे क्लिक करते हैं, then new. जब न्यू पे आते हैं तो डिफरेंट टाइप ऑफ टेम्पलेट्स वहाँ ओपन होते हैं, जैसे यहाँ पे दिख रहा है। पहले हम क्या करेंगे, क्लिक करेंगे फाइल पे, then new. New open करते ही यह सारे मौजूद होते हैं। इस यह डिफरेंट टेम्पलेट्स हैं, इसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कुछ टेम्पलेट्स ऐसे होते हैं जो कि कंप्यूटर में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होते हैं, और बहुत सारे ऐसे होते हैं जो दिखाते तो हैं बट इंस्टॉल नहीं होते हैं। इनको हम इंटरनेट इक्विप्ड है अगर हमारा कंप्यूटर, तो हम इसकी साइट्स पे जाकर इसे इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसे फर्दर हम इसका इस्तेमाल कर सकें। तो टेम्पलेट जैसे आप देखिए एक दिया हुआ, ये टेम्पलेट यह प्री डिफाइंड टेम्पलेट से बना हुआ है। अब इसको हम चूज करेंगे और इससे रिलेटेड जो भी वर्ड है वो के अपने वर्ड्स या लेटर्स या सेंटेंस लिखते हैं, जिससे हमारा डॉक्यूमेंट कम समय में आसानी से और अट्रैक्टिव डॉक्यूमेंट क्रिएट होता है। और यदि यह टेम्पलेट इंस्टॉल नहीं है या हम मोर और भी अधिक टेम्पलेट्स को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो माइक्रोसॉफ्ट के पे हम जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, या दूसरा है ते परमिस्टोन से कर सकते हैं, या ओपन ऑफिस ब्लॉग से कर सकते हैं, या डॉक स्टॉक से। यह सारे कुछ साइट्स हैं जहाँ पर हम जाके बहुत सारे टेम्पलेट्स को इंस्टॉल कर सकते हैं।
और फिर इसे सेव कर लेते हैं। इसे हम फिर सेव कर लेते हैं, जिससे कि हमारा डॉक्यूमेंट वो फर्दर नेक्स्ट टाइम के लिए मौजूद हो। तो हम कैसे ओपन करेंगे इसको देख लेते हैं। पहले फिर से करेंगे क्या, सबसे पहला फाइल पे करेंगे क्लिक, फाइल, देन फिर न्यू, फिर हो जाएगा choose the desired, desired spelling जरा देख लीजिएगा, टेम्पलेट्स, टेम्पलेट डिजायर्ड टेम्पलेट को हम चूज कर लें। और फिर करेंगे क्या, हम अपने डॉक्यूमेंट को उसके ऊपर लिखते हैं, जिससे कि आसानी से हमारा डॉक्यूमेंट क्रिएट हो जाता है। तो फिलहाल इन दोनों में इतना ही है सेशन में। नेक्स्ट सेशन में हम जानेंगे working with page and section break के बारे में। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.